शुब वास्तु में मेरी टजस्वाल आपका स्वागत करती हूँ इस वीडियो में हम 37 के दिशा के एक्स्टेंशन के प्रभाव के बारे में चानेगे अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजे अगर आप आपके घर या फिर कारेस्तल का वास्तु मस्त करवाना चाते हैं तो नीचे दिये गएवे इमेल आईडी पर मुझसे संपर करें दोस्तो 37 यानि कि दक्षिन पूर्व के दिशा में अगनी तत्व का प्रभाव रहता है इसलिए इस दिशा को अगनी कोन भी कहा जाता है घर में जब 37 की दिशा बड़ी भी होती है तो घर के पास तत्व में अगनी तत्व का प्रभाव बढ़ जाता है जिससे घर के पास तत्व का संतुलन बिगड़ जाता है और इससे काम में देरी या रुकावट आ सकती है, अंचाहे खर्चों में बढ़त हो सकती है, पती और पत्नी के रिष्टे में तनाव आनी की संभावना होती है, प्रगती में बाधाये और हेल्थ प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, खास कर घर की महलाओं को. एक्स्टेंशन के वास्तु के बारे में और जानकारी और उपाय के लिए मेरे इस वीडियो को देखें, आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो, वास्तु शास्त रखें, ऐसे कई ग्यान बरी बातों को अगर आप आसान शुब्द में समझना चाते हो, तो मेर चैनल को सब्सक्राइब करें, तब तक के लिए शुब्बास्तु और हापे लिविंग